Hello everyone, welcome to PHARMAROCKS YouTube channel. PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के वीडियो लेक्चर में हम डिटेल में स्टडी करेंगे DIGESTANT DRUGS के बारे में। DIGESTANT DRUGS मतलब कि ऐसी दवाइयाँ कि जो भोजन के पाचन में मदद करती है। तो ये मेडिकेशंस की हम डिटेल स्टडी करेंगे ये वीडियो लेक्चर में और जानेंगे उनके बेसिक यूज़ के बारे में, उनके वर्किंग, किस तरह से वो काम करती है और उनके एग्जाम्पल्स। तो शुरू करते हैं आज के लेक्चर में और जानते हैं डाइजेस्टेंट्स के बारे में। तो expert lecture by AMAR SIR, ASSISTANT PROFESSOR and FOUNDER of PHARMAROCKS. Thank you for be in 1 lakh family of PHARMAROCKS. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ। एक्सेस कर सकते हैं STUDY MATERIAL को, test series and video lecture on app PHARMAROCKS. तो अगर आपके पास एंड्रॉयड फ़ोन है तो डाउनलोड करिए PHARMAROCKS का mobile application Google Play Store पर से। आईफोन है तो ऐप स्टोर पर से भी डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। तो अब समझिए concept of a DIGESTANT DRUGS. तो these are a class of medications which help in the process of digestion of food. तो ये सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि जो डाइजेशन मतलब कि जो भी हम भोजन करते हैं, जो भी हम कुछ खाना खाते हैं, तो उसका अच्छे से पाचन होना ज़रूरी है, उसका डाइजेशन होना ज़रूरी है। तो डाइजेस्टेंट ऐसे मेडिकेशन है कि जो आपको भोजन के पाचन में मदद करती है, तो उसके कारण उनको भोजन में के पाचन में मदद करने वाली दवाइयाँ भी कही जाती है। So these are a class of medications which are help in the process of digestion of food. की जो हमारा फूड है वो जब हमारी बॉडी के अंदर जाता है तो स्टमक के अंदर उसका अच्छे से डाइजेशन होता है। तो डाइजेशन की प्रोसेस जो है वो जब वो फूड पार्टिकल्स ओरल कैविटी में होते हैं वहीं से स्टार्ट होती है। तो हमें पता है कि डाइजेशन के लिए अलग-अलग एंजाइम्स जो है वो हेल्प करते हैं। तो ऐसे एंजाइम्स अगर समझो कि आपके बॉडी के अंदर डेफिशिएंसी है, अच्छे से वो एंजाइम्स प्रोड्यूस नहीं हो रहे, तो उस वक्त आप ऐसे मेडिकेशंस लेते हैं कि वो एंजाइम के सिक्रेशन में हेल्प करे, एज वेल एज वो एज अ एंजाइम काम करेगी और आपके खाने को डाइजेस्ट करवाने में जो है वो काफ़ी मदद करती है। तो these are a substances intended to promote the digestion of food, कि फूड का जो डाइजेशन है उसको प्रमोट करने के लिए ये सब मेडिसिन्स वगैरह यूज़ की जाती है। And a substance such as hydrochloric acid और bile salt that promote और एड्स और डाइजेशन। तो डाइजेस्टेंस ड्रग्स ऐसे है कि जो यूजुअली जो अलग अलग एंजाइम्स जो होते हैं कि डाइजेस्टिव एंजाइम्स हम कहते हैं कि वो आपके फूड को डाइजेशन के लिए हेल्प करते हैं। जैसे कि आप यहाँ पे डायग्राम में देख रहे हैं कि पूरा गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक दिखाया गया है कि सलाइवरी ग्लैंड से कि जो सलाइवा रिलीज करते हैं कि जब हम खाना खाते हैं। फिर टंग का पोर्शन दिखाया गया है, एपिग्लोटिस है, इसोफेगस है, फिर स्टमक की जहाँ पे फूड जो है वो काफ़ी टाइम तक रहता है डाइजेशन के लिए। फिर गैल ब्लेडर है, डिओडिनम, फिर ये पैंक्रियाज है, इलियम मतलब कि स्मॉल इंटेस्टाइन, ये कॉलोन का portion, rectum, appendix and caecum. तो ये पूरा डाइजेस्टिव सिस्टम का जो ट्रैक है जिसको हम गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक भी कहते हैं, तो वहाँ पे अलग अलग लोकेशंस पे डाइजेस्टिव एंजाइम्स जो है वो रिलीज़ होते हैं और वो फूड को डाइजेस्ट होने में हमें मदद करते हैं। बट कई बार कुछ लोगों को डाइजेस्टिव ट्रैक रिलेटेड जब डिसीज एंड डिसऑर्डर्स होते हैं तो डाइजेशन में कई बार प्रॉब्लम होता है और वो कंडीशन को ही ट्रीट करने के लिए DIGESTANT DRUGS को यूज़ किया जाता है। तो यहाँ पे देखिए कि जो हमारा गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक है तो उसमें सबसे पहले कि जो सलाइवरी ग्लैंड्स होती है वो रिलीज करती है एमाइलेज एंजाइम को, और एमाइलेज का फंक्शन तो हमें पता है कि जो स्टार्च वगैरह होता है उसके डाइजेशन में हेल्प करते हैं। तो this is a powerful digestive drugs with enzyme which digest starch, protein and fat in a stomach. तो हमें पता है कि एमाइलेज जो है वो सलाइवा से रिलीज होता है और वो स्टार्च के डाइजेशन के लिए काफ़ी हमें हेल्प करता है। उसी तरह से आगे जब इसोफेगस से होकर जब फूड स्टमक के अंदर पहुंचे तो स्टमक के अंदर होता है हाइड्रोक्लोरिक एसिड और प्रोटीएज एंजाइम की जो प्रोटीन के डाइजेशन में काफ़ी हेल्प करता है। फिर जो लीवर है वो बाइल रिलीज करता है और पैंक्रियाज है वो protease enzyme, lipase enzyme, amylase वगैरह को भी रिलीज करता है। तो लिपिड का जो अच्छे से डाइजेशन होगा कि जो भी हम लिपिड कंटेनिंग खाना खाते हैं कि जो हमारे खाने में ऑयल होता है, ऑयली सब्सटेंसेस होते हैं, लिपिड होता है, तो वो लाइपेस से अच्छे से डाइजेस्ट होता है। प्रोटीन वगैरह जो होता है वो प्रोटीएज एंजाइम से, और जो स्टार्च वगैरह है, कार्बोहाइड्रेट्स वगैरह है, उसके लिए ज़रूरी है ये सब एमाइलेज एंजाइम। फिर आगे जाके स्मॉल इंटेस्टाइन में भी पेप्टिडेज एंजाइम होता है, सुक्रेज, माल्टेज, लैक्टेज। तो अलग अलग लोकेशंस पे अलग अलग टाइप के जो एंजाइम्स रिलीज होते हैं और वो हेल्प करते हैं डाइजेशन के अंदर। बट जब किसी को कोई प्रॉब्लम है तो डिफ़िकल्टी होती है डाइजेशन के अंदर, जैसे कि hydrochloric acid work as a digestant by breaking down protein and fats in a stomach. कि स्टमक में अंदर रहा जो हाइड्रोक्लोरिक एसिड है वो क्या काम करता है, तो क्या करता है वो प्रोटीन एंड फैट्स को ब्रेकडाउन करवाता है और आगे ये जो एंजाइम्स रिलीज होते हैं वो उसको अच्छे से डाइजेशन करवाएंगे। So overall this mechanism enhance the digestion activity in the person having a problem in digestion, कि जिसको डाइजेशन में प्रॉब्लम है उसको एक्सटर्नली आप ऐसे मेडिकेशन दोगे कि जो उसके डाइजेशन में काफ़ी हेल्प करेंगे। तो इसी सब मेडिकेशंस को हम जानेंगे। तो a number of proteolytic, amylolytic and lipolytic enzymes are marketed in combination formulation and are vigorously promoted by, uh, dyspeptic, dyspeptic symptoms such as appetite stimulant or as a health tonic. तो यहाँ पे एक मार्केटेड फॉर्मुलेशन आप देख सकते हैं जिसका यहाँ पे लिखा है कि एरिस्टोजाइम। तो एरिस्टोजाइम है वो डाइजेस्टिव एंजाइम्स का कॉम्बिनेशन है और वो पाइनएप्पल फ्लेवर के अंदर बनाया हुआ है। तो एरिस्टोजाइम लिक्विड है उसके अंदर आप देखो तो डायस्टेस एंड पेप्सिन वो दो एंजाइम उसके अंदर अवेलेबल है। तो DIGESTANT DRUGS के अंदर यूजुअली क्या होता है कि अलग-अलग एंजाइम्स का कॉम्बिनेशन होता है और ये मार्केटेड फॉर्मुलेशन जो, अ, डिस्पेप्टिक सिम्टम्स होते हैं कि जैसे कि किसी को, अ, ऐसी कंडीशन है कि भूख नहीं लग रही है या फिर एपेटाइट स्टिमुलेंट करवाने की ज़रूरत है। तो साथों साथ जो हेल्थ टॉनिक्स की बात करते हैं कि जब आप खाना खाते हो और वो डाइजेस्ट ना हो तो भी काफ़ी कॉम्प्लिकेशंस होते हैं कि अच्छे से खाना डाइजेशन नहीं होता तो कई बार कॉन्स्टिपेशन जैसा भी होता है। आप खाना खाते हैं फिर भी आपको ऐसे एनर्जीज वगैरह नहीं मिलती, बिकॉज खाना डाइजेस्ट होगा तो ही आगे जाके आपको एनर्जी वगैरह मिलेगी वो खाना खाने से, बट उसका डाइजेशन नहीं होगा तो आपको ऐसा फील होगा कि कंडीशन ऐसी होती है कि आपको एनर्जी जो चाहिए वो कम रहती है, थकान अनुभव होता है, एज वेल एज भूख नहीं लगती, बिकॉज ऐसा फील होगा कि आपका स्टमक फुल ही है, ऐसा फील होगा। तो उस वक्त स्टमक फुल होगा तो आपको भूख नहीं लगेगी, फिर ऐसा होगा कि आपका स्टमक फुल ही है, खाना खाने की इच्छा नहीं होती। तो उस वक्त ज़रूरी होती है कि एपेटाइट को स्टिम्युलेट करवाना, आपके खाने को डाइजेशन करवाना, तो उस वक्त ये मेडिकेशंस काफ़ी हेल्प करती है। तो they are occasionally beneficial only when elaboration of enzyme in GIT is deficient. तो ये एक खास एक सूचना है यहाँ पे कि ये मेडिसिन्स को ओकेशनली ही यूज़ करना है, मतलब कि जि-, जिस पर्सन को डाइजेशन रिलेटेड प्रॉब्लम हो उसका जीआई ट्रैक जो है वो अच्छे से डाइजेस्टिव एंजाइम रिलीज करवाने में असफल होता है। बट जब कोई पर्सन हेल्दी होता है, उसको कोई भी टाइप का प्रॉब्लम नहीं है और सिर्फ एपेटाइट एनहांस करवाने के लिए ये मेडिकेशंस को यूज़ ना करे। Their routine use in tonic and appetite improving mixture is irrational. कि इरेशनल मतलब कि ऐसे कि जो हम उसकी सलाह नहीं दे सकते किसी को, बिकॉज ये क्या है, एक टाइप के एंजाइम्स है। तो जब ऑलरेडी आपके बॉडी अच्छे से एंजाइम्स प्रोड्यूस कर रही हो, डाइजेशन कर रही है, तो अलग से बाहर से डाइजेशन के लिए ये एंजाइम्स लेने की ज़रूरत नहीं है। तो अगर कोई इसको यूज़ करता है तो वो इरेशनल यूज़ कहा जाएगा कि बिना मतलब का वो यूज़ कर रहा है और उससे बॉडी जो है वो ख़राब हो सकती है। तो ज़रूरी है कि जब आपको डेफिशिएंसी हो इस टाइप के एंजाइम्स के खाने में डाइजेशन नहीं हो रहा है, खाना खाने के बाद पाचन नहीं हो रहा है, तो ही ये DIGESTANT मेडिकेशंस को यूज़ करना चाहिए। और अगर आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है डाइजेशन रिलेटेड तो ये मेडिकेशंस को यूज़ ना करें। फिर बात आती है DIGESTANT DRUGS के यूजेस की। तो this medications contain the digestive enzyme which are natural substances. कि डाइजेस्टिव एंजाइम्स हमें पता है कि वो नेचुरल सब्सटेंसेस है and needed by the body to help the break down and digestion of food. तो ये कॉन्सेप्ट आप सभी का क्लियर है। So it is use when the pancreas can not make और does not release the enough digestive enzyme into the gut to digest the food. तो ये मेडिकेशंस को कब यूज़ करें कि जब आपका पैंक्रियाज है या फिर आपके जीआई ट्रैक के जो अलग-अलग ऑर्गन्स प्रॉपर अमाउंट में रिलीज नहीं कर रहे हैं डाइजेस्टिव एंजाइम्स को। तो जब आपके गट के अंदर या फिर आपके डाइजेस्टिव ट्रैक के अंदर अच्छे से फूड को डाइजेस्ट करने के लिए प्रॉपर अमाउंट में डाइजेस्टिव एंजाइम्स रिलीज नहीं हो रहे हैं, तभी ये मेडिकेशंस को यूज़ करें। So use to treat digestion related problem. कब यूज़ करने हैं आपको? तो जब किसी को डाइजेशन रिलेटेड प्रॉब्लम है, स्टमक फुल ऐसा फील होता है कि आप कुछ भी खाना खाते हैं तो वो डाइजेस्ट नहीं होता, और डाइजेस्ट नहीं होगा तो ऐसा फील होगा कि आपका स्टमक फुल ही है, वो एम्प्टी हुआ ही नहीं है। एंड लॉस ऑफ एपेटाइट, ये खास कि जब स्टमक फुल होता है तो खाना खाने का मन नहीं होता, तो जिसको लॉस ऑफ एपेटाइट है, भूख नहीं लग रही है और उसका रीज़न स्टमक फुल है और डाइजेशन ना होना है, तो उस वक्त ये मेडिकेशंस को यूज़ करें। And difficulty in digest the food, कि खाने को डाइजेस्ट करवाने में आपको डिफ़िकल्टी हो रही है बिकॉज आपका पैंक्रियाज या फिर आपके जीआई ट्रैक्ट के अलग-अलग ऑर्गन्स समय पर अच्छे से डाइजेस्टिव एंजाइम्स को रिलीज करवाने में असफल होते हैं, तो उसी कंडीशन में ये मेडिकेशंस को यूज़ करनी चाहिए। तो उसके कुछ एग्जाम्पल्स हम देखें तो सबसे पहले है टॉप पर, that is a pepsin and papain. तो पेप्सिन की जिसकी ज़रूरत क्या है, तो पेप्सिन में भी use along with hydrochloric acid in gastric achylia due to atrophic gastritis, gastric carcinoma, pernicious anaemia etcetera. मतलब कि पेप्सिन जो है उसका यूज़ कब करना है कि जब पेप्सिन जो है वो अच्छे से रिलीज नहीं हो रहा आपके स्टमक के अंदर, तो हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ वो जो अच्छे से स्टमक के अंदर रहता है और वो हेल्प करता है प्रोटीन वगैरह है, लिपिड वगैरह है उसके ब्रेकडाउन के अंदर। बट ऐसे कंडीशन के किसी को गैस्ट्राइटिस हुआ है, गैस्ट्रिक कार्सिनोमा है मतलब कि कैंसर हुआ है, फिर साथों साथ एनीमिया की कंडीशन है, तो उस वक्त समझे कि वो अच्छे से रिलीज़ नहीं हो रहा, तो एक्सटर्नली पेप्सिन की ज़रूरत पड़ेगी आपको। तो यहाँ पे देखो डाइजी प्लेक्स करके जो यहाँ पे मार्केटेड फॉर्मुलेशन देख रहे हैं, तो उसमें देखो कॉम्बिनेशन में अल्फा एमाइलेज है और पेप्सिन है, तो ये हेल्प करेगा प्रोटीन है, फैट्स वगैरह के डाइजेशन के अंदर, उनके ब्रेकडाउन के अंदर। फिर जो पेपेन है तो it is a proteolytic enzyme obtained from raw papaya and it is efficacy after oral indigestion is doubtful. तो रो पपाया जो होता है उसमें से पेपेन को जो है वो एक्सट्रैक्ट किया जाता है और वो एक प्रोटियोलाइटिक एंजाइम है। फिर बात करते हैं पैंक्रिएटिन की, तो it is a mixture of pancreatic enzymes obtained from hog and pig pancreas. Hog and pig के जो पैंक्रियास होते हैं वहाँ से ये एंजाइम्स को जो है वो निकाला जाता है। तो पैंक्रिएटिक जो एंजाइम है वो कॉम्बिनेशन बनता है एमाइलेस का, ट्रिप्सिन एंड लाइपेस। तो इट कंटेन द एमाइलेस, उसके अंदर एक एमाइलेज होता है, ट्रिप्सिन होता है and lipase, and it is indicated in chronic pancreatitis और अदर एक्सोक्राइन पैंक्रिएटिक डेफिशिएंसी स्टेट। कि आपका जो पैंक्रियाज है वो अच्छे से ये सब एंजाइम्स को रिलीज नहीं करवा रहा, तो उस वक्त एक्सटर्नली जो पर्सन है वो ऐसे टैबलेट्स लेते हैं, जैसे कि आप यहाँ पे एबोट का ये मार्केटेड फॉर्मुलेशन देख रहे हैं, तो उसके अंदर देखिए कि पैंक्रिएटिन एंड एक्टिवेटेड डायमेथिकॉन टैबलेट्स है कि जिसकी स्ट्रेंथ है कि 170 एम जी में है पैंक्रिएटिन रहेगा और 80 एम जी जितना है यहाँ पे डायमेथिकॉन। तो ये टैबलेट का मैन्युफैक्चर आप देख सकते हैं कि एबॉट है और यहाँ पे each enteric coated tablet content में भी लिखा है कि 170 एम जी जितना आपका है ये पैंक्रिएटिन की जो मिक्सचर है एमाइलेज का, ट्रिप्सिन का एंड लाइपेस का, और साथ ही में मिक्स में है 80 एम जी जितना डायमेथिकॉन। तो डायमेथिकॉन क्या है वो हम आगे सीखने वाले हैं लेक्चर में, तो अभी मैं उसका डिटेल आपको नहीं बताऊंगा। डायमेथिकॉन के बारे में आगे हम डिटेल में समझते हैं यही लेक्चर के अंदर। So nausea, diarrhoea and hyperuricemia are a occasional side effect of this pancreatin.
तो ये जो टैबलेट है उसके जो कुछ साइड इफ़ेक्ट्स हम देखें तो नोजिया है, डायरिया है, हाइपर यूरिसेमिया जैसे कुछ ओकेशनल साइड इफ़ेक्ट्स देखने को मिलते हैं। बट ये जो है वो पैंक्रिएटेज एंजाइम है कि अगर किसी पर्सन का जब डायग्नोसिस होता है और ऐसी कंडीशंस पता चलती है कि जिसको क्रोनिक पैंक्रिएटाइटिस है कि उसके पैंक्रिया पैंक्रियाज के अंदर इन्फ्लामेशन है और उसका पैंक्रियाज अच्छे से पैंक्रिएटिक एंजाइम्स को रिलीज़ नहीं कर पा रहा, तो उस वक्त ये पैंक्रिएटिन के जो टैबलेट्स है वो पर्सन को प्रिस्क्राइब किए जाते हैं। फिर बात आती है डायस्टेज एंड टाका डायस्टेज की। तो these are amylolytic enzyme obtained from the fungus Aspergillus oryzae. तो ये फूक का तो नाम आपने बहुत बार सुना है माइक्रोबायोलॉजी के अंदर, बायोटेक की जो स्टडी करते हैं आप उसमें भी ये एंज फंगस का नाम आता है। तो ये एमिनोलाइटिक एंजाइम से डायस्टेज एंड टाका डायस्टेज और उसको ये फंगस में से जो है वो डिराइव किया जाता है। तो जो अलग अलग टेक्निक्स होती है बायोटेक्नोलॉजी की, उससे ये एंजाइम्स जो है वो एक्सट्रैक्ट किए जाते हैं and help in a digestion of starch containing food. अब डायस्टेज एंड टाका डायस्टेज का मेन फंक्शन क्या है? तो ये दो ऐसे एंजाइम है कि जो आपके बॉडी के अंदर जो जो हमारा खाना होता है उसमें समझो कि स्टार्च है, तो जो स्टार्च कंटेनिंग जो फूड होते हैं उसके DIGESTANT के अंदर ये सबसे ज़्यादा हेल्प करता है। And they have been use in pancreatic insufficiency but efficacy is equivocal. तो जब आपका पैंक्रियाज जो है वो एमाइलेज को अच्छे से रिलीज़ नहीं करवा रहा, डायस्टेज है या फिर टाका डायस्टेज वगैरह अच्छे से रिलीज़ नहीं हो रहे हैं कि जो ज़रूरी है स्टार्च के DIGESTANT के लिए, तो उस वक्त एक्सटर्नली पर्सन जो है ये एंजाइम्स लेता है। And diastase is any one of a group of enzyme that catalyses the breakdown of starch into the maltose. तो डायस्टेज का फंक्शन भी आपको पता होना चाहिए कि डायस्टेज क्या करता है, स्टार्च है उसको माल्टोज के अंदर कन्वर्ट करता है, माल्टोज को। तो माल्टोज का तो आपको पता है कि दो ग्लूकोज के मॉलिक्यूल्स अपने ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड से जब ज्वाइन होते हैं कि glucose plus glucose that means a maltose. तो जब आगे माल्टोज का भी फर्दर अच्छे से मेटाबॉलिज्म होगा तो ग्लूकोज मॉलिक्यूल्स जो है वो प्रोड्यूस होंगे और वो जो है वो एनर्जी के लिए फर्दर यूटिलाइज होता है ग्लूकोज, जो आपको पता है कि जो ग्लाइकोलिसिस वगैरह होता है, क्रेब्स साइकिल्स वगैरह होते हैं। तो जो हमारी बॉडी को एनर्जी जो फॉर्म होती है एटीपी जो हम कहते हैं, तो एटीपी के फॉर्मेशंस के अंदर ये ग्लूकोज यूटिलाइज होता है आगे। तो सिंपली कॉन्सेप्ट यही है यहाँ पे कि जो खाना अच्छे से डाइजेस्ट होगा और उसके अंदर जो कंपोनेंट अच्छे से डाइजेस्ट होंगे तो ही आपको लास्ट में एनर्जी मिलती है।
तो एनर्जी मिले आपको अच्छे से, फटीग जैसी कंडीशन ना हो कि खाना खाने के बावजूद भी थकान लगे, स्टमक फुल जैसी कंडीशन होती है, डाइजेशन अच्छे से नहीं होता, तो उस वक्त ये सब मेडिकेशंस हेल्प करते हैं। तो उसके मार्केटेड फॉर्मुलेशन सब हम देखते हैं तो एरिस्टोजाइम, तो एरिस्टोजाइम एक काफ़ी पॉपुलर मार्केटेड फॉर्मुलेशन है कि जिसके अंदर आप यहाँ पे देख सकते हैं कि डायस्टेज एंड पेप्सिन जो है वो मेन उसके की इंग्रेडिएंट है उसके अंदर, और अलग अलग फ्लेवर्स में उसको बनाया जाता है। तो यहाँ पे जो आप देख सकते हैं उसका 200 ml का जो ये मार्केटेड फॉर्मुलेशन है उसके अंदर पाइनएप्पल फ्लेवर के डाइजेस्टिव एंजाइम्स प्रेजेंट है कि जो लिक्विड सिरप के फॉर्म में आपको मिलता है कि जिसको कहा जाता है एरिस्टोजाइम। फिर सेकंड आप पॉपुलर एक मार्केटेड फॉर्मुलेशन देखिए तो that is डाइजेप्लेक्स। तो एरिस्टोजाइम की तरह ही डाइजेप्लेक्स के अंदर भी डाइजेस्टिव एंजाइम्स है, जैसे कि अल्फा एमाइलेज है एंड पेप्सिन है उसके अंदर। तो ये भी अलग अलग एमाइलेज है, पेप्सिन है, वो फूड डाइजेशन में हेल्प करेंगे। तीसरा पॉपुलर मार्केटेड फॉर्मुलेशन देखिए तो that is Vitazyme. तो विटाजाइम की जो फंगल डायस्टेज है विथ कार्मिनेटिव्स, तो जो डायस्टेज की जो हमने बात की कि जो स्टार्च के डाइजेशन के लिए ज़रूरी है कि स्टार्च को माल्टोज के अंदर लास्ट में कन्वर्ट करके देता है। फिर अल्फा एमाइलेज एंड पेप्सिन का जो सिरप कि जिसका मार्केटेड फार्मूला है ल्यूपिजाइम, कि जो ल्यूपिन फार्मास्यूटिकल उसको डिज़ाइन करता है, और ये भी पाइनएप्पल फ्लेवर के अंदर अवेलेबल है। तो pineapple flavour digestive enzyme Lupizyme उसका नाम दिया है, और उसके अंदर भी अल्फा एमाइलेज एंड पेप्सिन है कि जो कंटेंट है डाइजेप्लेक्स के अंदर के alpha amylase and pepsin same content Lupizyme के अंदर भी अवेलेबल है। तो ये अलग अलग मार्केटेड फॉर्मुलेशन देख सकते हैं आप। उसी तरह से दूसरे हम देखें तो एंटोजाइम करके जो है यहाँ पे जो देख सकते हैं आप एंटोजाइम के जिसके अंदर फंगल डायस्टेज विथ पेप्सिन है। तो फंगल डायस्टेज तो है ही, बट साथ में कॉम्बिनेशन में है उसके साथ पेप्सिन है। फिर ये जो टैबलेट्स आते हैं पैंक्रिएटिन के टैबलेट्स कि जिसका ब्रांड नेम है पेंजिनॉर्म। तो पेंजिनॉर्म का आप यहाँ पे देख सकते हैं Panzinorm and pancreatic tablets as per the British pharmacopoeia. और लास्ट में यहाँ पे देखिए यूनी एंजाइम करके जो टैबलेट्स है कि जिसके अंदर fungal diastase, papain and activated charcoal के टैबलेट्स यूनी एंजाइम लिखा है। तो ये सब अलग अलग मार्केटेड फॉर्मुलेशन है कि जो एज अ DIGESTANT DRUGS के तौर पे काम करते हैं। तो एरिस्टोजाइम की जो हमने समझा फंगल डायस्टेस, पेप्सिन, सिमेथिकॉन वगैरह उसके अंदर मिक्स रहते हैं। डिजिप्लेक्स के अंदर डायस्टेज रहेगा 62.5 mg जितना पेप्सिन रहेगा।
उसके बाद एंटोजाइम के अंदर फंगल डायस्टेज पेप्सिन, वीटाजाइम के अंदर भी फंगल डायस्टेज, साथ में फ्लेवर्स वगैरह के लिए कार्मिनेटिव के तौर पे सिनामोन ऑयल है, कारावे है, कार्डेमम वगैरह भी उसके अंदर ऐड किए जाते हैं। फिर बात आती है ल्यूपिजाइम कि जिसके अंदर pepsin 125 twenty five M G fungal diastase रहेगा, थायमिन रहेगा, riboflavin, pyridoxine, vitamin B twelve, nicotinamide. तो साथ ही मल्टीविटामिन जैसा भी ये काम करेगा और डाइजेस्टिव एंजाइम्स की उसके अंदर मिक्स में कॉम्बिनेशन में रहेंगे। फिर पेंजिनॉम की जो हमने बात की कि पैंक्रिएटिन है उसके अंदर bile extract and uni enzyme के अंदर फंगल डायस्टेल, पेपेन वगैरह, एज वेल एज सिमेथिकॉन है, निकोटिनामाइड, एक्टिवेटेड चारकोल वगैरह कॉम्बिनेशन में है। तो अब बात आती है रोल ऑफ मिथाइल पॉलीसिलोक्सेन की, जो आपने डायमेथिकॉन का नाम सुना, सिमेथिकॉन का नाम सुना, तो ये एक्चुअल में है क्या? तो अब बहुत सारे ऐसे डाइजेस्टिव ट्रैक रिलेटेड जो अलग अलग सिरप्स होते हैं कि लाइक एंटासिड सिरप में भी आपने ये नाम सुना होगा। फिर अभी जो हमने अलग अलग DIGESTANTS के जो सिरप्स देखे एज वेल एज टैबलेट्स देखी, उसमें भी ये सिमेथिकॉन एंड डायमेथिकॉन आपने देखा। तो what is the role of this ingredient कि जिसको कहा जाता है मिथाइल पॉलीसिलोक्सेन कहा जाता है। तो मिथाइल पॉलीसिलोक्सेन्स के अंदर तीन पॉपुलर क्लास है, तीन पॉपुलर मेडिकेशन है। एक है डाईमिथाइल पॉलीसिलोक्सेन है, दूसरा जो है वो आप यहाँ पे देख सकते हैं that is simethicone, and third that is dimethicone. तो ये तीनों का रोल क्या है? तो use as a anti foaming agent, इनका मेन जो काम है that is anti foaming agent and it is a silicone polymer. ये क्या है? तो एक टाइप के सिलिकॉन के पॉलीमर है कि जो हम कहते हैं कि ऐसा ही सिलिकॉन के पॉलीमर है और विस्कस एम्फीफिलिक लिक्विड से कि जो रिड्यूस करवाते हैं surface tension and collapse the froth and use as a anti foaming agent in various preparations related to the GIT. अब समझिए कि कई बार ये जो बॉटल्स के अंदर जो कंटेंट होता है उसको आप कई बार सेक करते हैं, तो सेक करने के बावजूद भी कई बार उसके ऊपर फॉर्म जो है वो क्रिएट नहीं होता। नहीं तो कई बार क्या होता है कि कुछ प्रिपरेशंस ऐसी होती है कि उसको आप सेक करते हैं बॉटल को तो काफ़ी अच्छा फॉर्म जो है वो उसके सरफेस के ऊपर प्रोड्यूस होता है। बट समझो कि आपके वो प्रिपरेशंस के अंदर ये डायमेथिकॉन ऐड है, सिमेथिकॉन ऐड किया हुआ है या फिर डाईमिथाइल पॉलीसिलोक्सेन है, तो ये क्या करेंगे, वो फॉर्म को प्रोड्यूस नहीं होने देंगे और एंटी फॉर्मिंग एजेंट का काम करेंगे।
And it is not absorb from GIT, gastrointestinal tract में वो एब्जॉर्ब नहीं होते और फार्माकोलॉजिकली वो इनर्ट होते हैं, मतलब कि उसकी कोई ऐसी फार्माकोलॉजिकल एक्शन नहीं है आपकी बॉडी के ऊपर। ये सिर्फ और सिर्फ काम करते हैं एज अ एंटी फॉर्मिंग की फॉर्म क्रिएट होता है तो उसको प्रिवेंट करवाएंगे, जिसके कारण उनको कहा जाता है anti forming agent. So methyl polysiloxane को ऐड क्यों किया जाता है? तो added to antacid, digestant and anti reflux preparations. It is briskly promoted as a remedy for gas, a very common gastric complaint. कि कई बार आपको आपने आपको पता है कि जो गैस हो जाता है हमारे स्टमक के अंदर, गैस ट्रबल का प्रॉब्लम होता है, तो क्या होगा कि समझो कि आप जो मेडिकेशंस यूज़ कर रहे हैं तो उसके साथ भी समझो कि आपके बॉडी के अंदर गैस जाएगा तो और ज़्यादा गैस ट्रबल का प्रॉब्लम हो सकता है आपके जीआई ट्रैक के अंदर। तो ये मेडिकेशंस के साथ गैस जो है वो ना हो कि जो फॉर्म है तो फॉर्म के अंदर भी कई बार एयर बबल्स होते हैं और एयर बबल्स के साथ साथ ये गैस आपके बॉडी के अंदर जाता है। तो ये मेडिसिन्स जो है वो रेमेडी बनते हैं गैस के लिए कि जो गैस है उसको प्रोड्यूस ही नहीं होने देते आपके बॉडी के अंदर भी, एज वेल एज ये जो प्रिपरेशंस के अंदर भी फॉर्म क्रिएट नहीं होने देंगे, गैस को प्रोड्यूस नहीं होने देंगे, कि जिसके कारण ये मेडिकेशंस एंटी फॉर्मिंग का काम करते हैं। It is also claim to be coat and protect the ulcer surface. साथों साथ किसको गैस्ट्रिक अल्सर है तो वो भी प्रोटेक्ट करेगा अल्सर को और उसकी जो सरफेस है उसको प्रोटेक्ट करेगा। And to aid dispersion of antacid in gastric content and to prevent gastroesophageal reflux. कि कई बार इसोफेगस के अंदर जो एसिड चला आता है, रिफ्लक्स होता है एसिड का, तो उसको भी प्रिवेंट करवाएगा ये। तो फार्माकोलॉजी तो उसके यूज़ नहीं है, बट जो हम देखें कि रियोलॉजिकली एज वेल एज इसके जो प्रॉपर्टी है कि एंटी फॉर्मिंग का काम करता है, कि फॉर्म को क्रिएट नहीं करने देता, गैस को प्रोड्यूस नहीं होने देता, रेमेडी फॉर गैस बनता है, जिसके कारण ये पॉपुलर बनता है। ये अलग अलग जो गैस्ट्रिक गैस्ट्रिक डिसीज रिलेटेड जो प्रिपरेशंस होते हैं, कि जैसे कि एंटासिड प्रिपरेशन है, डाइजेस्टेंट वगैरह है, एंटी रिफ्लक्स प्रिपरेशन है वगैरह के अंदर भी इसको ऐड किया जाता है। तो जो ये भी एक डाइजेस्टेंस मेडिसिन का मेन एक इंग्रेडिएंट बनता है। तो ये था हमारा special lecture about the digestants के, जिसके अंदर हमने सीखा पाचन में मदद करने वाली दवाइयाँ। तो PHARMAROCKS की जो लेक्चर्स नोट्स है वो आपको मिल जाएंगे PHARMAROCKS की ऐप ऊपर, एक्सेस कर सकते हैं STUDY MATERIAL को, PHARMAROCKS की ऐप ऊपर ज्वाइन कर सकते हैं WhatsApp group, WhatsApp helpline number आप यहाँ पर देख सकते हैं nine four two six one eight zero three six. Join कर सकते हैं STUDY MATERIAL के लिए, VIDEO LECTURE के लिए, as well as for the test series on app PHARMAROCKS के। अगर आप एंड्रॉयड यूज़र है तो गूगल प्ले स्टोर पर से आसानी से आपको डाउनलोड कर सकते हैं। एप्पल आईफोन यूज़र है तो भी ऐप स्टोर पर से उसको डाउनलोड कर पाएंगे। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है। So good luck and all the best.